नमस्ते तां जो स्वागता मुंबै जो सिंधी चैनल ते एं उमीदाता सब ही कदम ठीक उन्दव अज संगाल कंदासी पैंज इश्ट देव यानि जूले लाल जी चाहदा की खबरा हुनन जी स्टोरी चाय किया जूले लाल सिंधी जा इश्ट देव थया एहुनन जी सजी कहानी चाय तँ अचो शुरू कयूं जूले लाल जो नालो अठी आयो लाल सबी जूले लाल तँ जूले लाल जी स्टोरी है नप्रकारा प्राचिन सिंध में सदिन खा हिंदुन जो राज थीन्दो हो मुहमत बिन कासिम का पोए राजा डाहिर के शिकस्त देई इसलामी निजाम कायम थे हो शेहर ठटो मीरक शाजू राज हो हुनजी दरबार में कम कंदर सिपाई एमब्या मंत्री हिंदुन खिलाफ बादशाखे जाम बढ़कायो बादशाखे हो चवण लगा तहां जी शराफत जो वान्या फाइदो प्यावठन हिन करे हिंदुन मुसल्मान मत्हा जुल्म प्याकन एतहां कयामत वारे डी अल्ला के चामू देखा रंदो बादशाख गबराय करे उननके चवण लगो उननके चाहीं कि हैं फसाद के रोकर्ण लाए चा कबो तम मौलवी जवाब डिनाई कि ठटे में सिर्फ इसलाम हुजे तम मुल्क में सुख एशान्ती हुन दी एह होना हे भी चाहो कि इसलाम जी खिद्मत लाए तहां के जन्नत जी हूरे भी मिलन दी हे बुदी बाद्शा जो मन व्याकुल थी हुँ हिक पासे हो सोचन लगो कि जो डबरदस्ती खामा इसलाम कबूल कराया हिंदुन का हिक तरफ होना के हे भी लालच हुँ कि हुना के इसलाम जी खिद्मत लाए जन्नत हुनन जी हूरूं भी मिलन दी आखिर बाद्शा फैसलो कयो एं सजय ठटे में संदेश पोचाईं बुदो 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 मुल्क में तरकी खुशाली शांती लाए सिंद में हिक ही मजब हुन दो एं ट्रेडियन में शाही मजजद में इसलाम कबूल कयो या सिंद छडे वनो ना फर्मानी जी सजा सजा एं मौत आहे हिंदू सब गड़ थया एं सोचन लगा आखिर हुनन फैसलो कयो नत हो इसलाम कबूल कंदा नहीं सिंद छडे वेंदा असा मीरक बाद्शा सा गालाएं दासी एं कुछ मोहलत गुरंदासी हुँ बाद्शावत वया एं हुनन के चयो असा के इसलाम कबूल करण में कोई मसलो ना है पर असा खे पहनजे बगवान का इजाजत वठनिया असा पहनजे पथरन वाले देवता के आजमायन ता चाउं मीरक शाही शर्त मनी मौलत खापोएं विचार करान लगा असी हाने केखे पुकारियों एं कियां पुकारियों उन में हिक ब्रामन हुयो उन चाई असा छोन सिंदुवज किनारे वनी करे वरुन देवता चिस ठोती कईयों सबसिंदन सिंदुज किनारे ते वनी चाली दिये ते बुख्या प्यासा वे यग्य प्रात्ना कईयों पल्लव पातों आखिर भक्त जी पुकार भगवान बुदें चाली दिये ते बगवान सबिन के दर्शन दिनाई संदस चाई प्यारा भक्त जनो मा वरुन देव तहां जी रक्षा करण ए मीरक बाच्शा के सई रा देखारण नसरपुर में रतन राय ए माता देव की जगर जनम वठन्दम मीरक खेवनी चव हिंदू जो राखो रखपाल अची रएवाहे आयो लाल सबेचो जूले लाल सब खुश थी नचन लगा खुशी मनायन लगा ए नव मैनन खा पोए नसरपुर में माता देव की जगर बसा जूले लाल पैदा थया मीरक बाच्शा के हिंद गाल जी खबर पई बाच्शा पेंजे मीर खे जूले लाल खे पिंगे में मारन लाय आदेश तिनो मीर रतन राय जे घर पोतो एंड जूले लाल के मारन जी कोशिश कई हुन गुलाप में जहर विजी करे जूले लाल के सुंगारन जी कोशिश कई पर जूले लाल ये लत हैंस की मीर जो नक हिकटी यो मीर जूले लाल के सुनारे वरते एंबाच्शा के चाई हो बार सच में हिंदुन जो देवता है मीरक बादशा गाल न मने ब्यात तरकीब ठायन लगो जूले लाल मीरक शा के सपने में देखा रही जे में जूले लाल होना के इंसानित सब इनका वड़ी आहे ही शिक्षा दिने मीरक बादशा के हे समझ में न आयो जूले लाल चमतकार खा मीरक बादशा जो महल गायब करे छटियो बादशा पोई भी न मन्यो हो न पहें जे सब इन सिपाई के मोकली जेके हिंदुन के मारन लगा जूले लाल वरी मीरक शा जे सपने में आयो होनन पहेंजे बाल रूप, जवान रूप एं बुजर्ग रूप जो दर्शन दिने जूले लाल ठटे में कयामत आने छटे ही कयामत दिसी मीरक बादशा ड़की यो एह होनन जूले लाल खा माफी वरतें जूले लाल मेरक शा खे माफ करे पहन जे पानिय में समाई जी व्या चैयों कि जूले लाल हिंदुन जी ये जूले लाल हिंदुन जी रक्षा कई तचव आयों लाल कयों जूले लाल बेड़ाई पार सदाई शावकार विरांगे में अखंड भारत जा टुकरा थ्या सिंधी पेंजे जमीन माल मिलके थे छड़े हिंदुस्तान में खाली हथ शर्नाथी थी आया हिन मौके थे राम पंजवानी सिंधिन के मंत्र दिनो जेको चौंदो जूले लाल तेंजा थीन दा बेड़ाई पार हाने जी ते सिंधी हून दा आयन वो ते जूले लाल जा मेला लगन दा आयन उडेरो लाल रेल्वे स्टेशन सिंध जूले लाल जो वड़े में वड़ो मंदर मस्जित जेके हैदराबाद सिंध खा बरसा आये होते जूले लाल जी चापुनियों ए अखंड जोट हमेशा बरन दिया आये उमीद आता सब इनके वड़ेों हों दी स्टोरी अगर तांके वड़ी तो जरूर शेर करो लाइक करो कमेंट करो एं सब्सक्राइब जरूर करो मा भी वड़ी भी स्टोरी खड़ीं दम सिंध सिंध जे बारे में ती तेस तैं जै जूले लाल झाल झाल